अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल माँ नहीं सास हूँ मैं के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे। सलमान बहुत मजबूर होकर अपनी वालदा के कहने पर जैसे कैसे करके घर वापस लौट आता है, मगर फिर भी वो अपनी नाराजगी अरूज से नहीं छोड़ता और बदगुमानी तो बिल्कुल भी नहीं। तो ऐसे में महरीन बेगम ने भी सलमान को भड़का दिया, जब तुमने उस अरूज को पसंद किया था, शादी के लिए अपनी चुना था, तब वो तुम्हारी अरूज सादा थी, लेकिन अब जब से वो लड़का हमाद ऑफिस में आया है तब से ये अरूज बदल गई है। और ये बात अदरीस भाई ने भी नोट की है। सलमान को तो और भी ताजुब होने लगा, उसकी बदगुमानी इस अरूज से और भी बढ़ जाती है। यही बात मुझसे ताया अबू ने भी की है, सेम टू सेम। अब वो सलमान के आगे मानती हैं कि चलो मैं सास हूँ, उससे नफरत करती हूँ, उसे पसंद नहीं करती, तो क्या अदरीस भाई भी झूठ बोल रहे हैं? ये सुनने के बाद तो अब सलमान हाथ से और भी गया कि किसी एक को गलतफहमी हो सकती है, दो को नहीं। अब तो सभी अरूज के बारे में यही कह रहे हैं और ये सब कुछ मैंने अपनी आंखों से भी देख लिया, तो भला मैं कैसे इस बात को इग्नोर कर सकता हूँ, झुटला सकता हूँ। अब जब सलमान अपने कमरे में जाता है तो अरूज की बात का सलमान कोई जवाब ही नहीं देता। तभी अरूज ने कह दिया, बात नहीं करोगे, जवाब नहीं दोगे तो मसले का हल कैसे निकलेगा? तो सलमान ने भी कह दिया, एक वक्त में एक ही सीट पे बैठो, या तो बीवी बनो या फिर डायरेक्टर ऑफ फाइनेंस। तो अब उसने अपना अटल फैसला सुना दिया कि वो हमाद को फायर कर दे और तभी वहां से चला जाता है। जबकि दूसरी जानिब अरूज की दोस्त हमाद को कॉल करके सारी हकीकत बता देती है कि इसकी वजह से अरूज की मैरिड लाइफ पर कितना असर हो रहा है। यह सुनकर हमाद को भी दुख होता है क्योंकि वो अरूज को परेशानी में नहीं देख सकता। अब ऐसे में जब हमाद सलमान के ऑफिस जाता है तो उसकी मुलाकात वहीं पर एक कुलीग से भी होती है जो हमाद को पसंद करती है। तो दोनों ही एक दूसरे को देखकर मुस्कुराते हैं। अब ऐसे में हमाद जब सलमान के ऑफिस जाता है तो उसे स्मोकिंग करता हुआ पाता है। कह दिया कि ये इसके लिए नुकसानदेह है। ये सुनकर तो सलमान को गुस्सा ही आ जाता है। मेरे लिए क्या सही और क्या गलत ये मैं अच्छी तरह से जानता हूँ, तो इसीलिए अपनी हद में रहो। यूं ही आखिरकार ये हमाद जॉब छोड़ देता है क्योंकि वो अरूज के लिए मुश्किलात नहीं खड़ी कर सकता। मगर अरूज को तो सिर्फ और सिर्फ इसी हमाद का ही सहारा था। वो कॉल करके हमाद से कहती है, तुमने मुझे अकेला छोड़ दिया, तुम्हारे सहारे पर ही तो मैं इन साजिशों लोगों को बेनकाब करने वाली थी। ये अरूज उनका मुकाबला करती, अदरीस मियाँ की हकीकत सबके सामने ले आती। अब ये मामला यहीं पर थम तो गया, मगर अदरीस मियाँ एक न एक दिन बेनकाब होकर ही रहेंगे। अभी तो वो हमाद के निकल जाने की वजह से काफी खुश होंगे और उन्हें तसल्ली भी आ जाएगी कि मेरा भांडा अब नहीं फूटेगा। मगर ये तो फिर इन्हें वक्त ही बताएगा।